जैसे ही मूवी स्टार्ट होती है हमें बड़े बड़े अंडे दिखाए जाते हैं और ये अंडे होते हैं डाइनासौर की उन में से डाइनासौर का एक बच्चा अंडे से बाहिर आने की कोशिश कर रहा होता है इसकी बाद हमें एक बच्चा दिखाया जाता है जिसे अलग-अलग तरह के डाइनासॉर डिखने का काफी शौक था उस बच्चे का एक बड़ा भाई भी होता है और उन दोनों के शौक सेम थे उन बच्चों की पेरेंट छुट्यां गुजारने के लिए उन्हें उनकी आर्ट के पास भीज देते हैं उनकी आर्ट एक पार्ग जिसका नाम जो रासिक वर्ड था उसकी मैनेजर थी उन बच्चों की आर्ट का नाम होता है क्लेर उस दिन Claire बहुत ज्यादा busy होती है इसलिए वो उन बच्चें को पिक करने के लिए अपने एक उलीक को भीज देती है वो बच्चे जब अपनी आठ Claire से मिलते हैं तो काफी खुश होती है Claire उन्हें एक pass देती है ताकि वो enjoy कर सके और उन्हें लाइन में ना लगना पड़ी इसकी बाद हमें एक genetic doctor जो कि scientist भी थे वो दिखाय जाते हैं उन्होंने दो powerful mission को combine करके एक काफी ताकतवर dinosaur बनाया है और ये combination velocity reptiles और dinosaur का था और ये दोनों dinosaur काफी powerful और खतरनाक होते हैं और जो dinosaur उन्होंने बनाया था वो इन दोनों dinosaur से काफी ज़्यदा खतरनाक और powerful था और इस new dinosaur का नाम उन्होंने Rex रखा था ऐसा करने के पीछे उनका motive success हासिल करना था जिससे Jurassic World पूरी दुनिया में मश्यूर हो जाएगा और लोग यहाँ पर आएंगे जिसकी वज़े से उन्हें बहुत ज़्यादा profit भी होगा इसके बाद हमें Jurassic World के honor दिखाये जाते हैं और movie में उनका नाम Mr. and Mrs. Rani है Claire उन्हें वो new dinosaur Rex दिखाने के लिए अपने साथ लेकर जाती है Rex dinosaur को देखकर वो लोग काफी हैरान रह जाते हैं क्योंकि cage के mirror पर cracks आई हुए थे जो कि Rex नहीं किये थे क्योंकि उसने यहां से बाहर निकलने की कोशिश की थी पार्क की security को ओर टायट करने के लिए वो कहते हैं कि X नेवी soldier Owen को अपनी टीम में शामिल किया जाए वो clear को ये भी पताते हैं कि Owen को Rex का cage भी दिखाया जाए वो ऐसा इसलिए कह रही थे क्योंकि Owen को dinosaur के बारे में काफी knowledge थी और recently वो चार खतरना किसम के raptors को training दे रहा होता है raptors भी खतरना किसम के dinosaur में आते हैं उनमें एक raptor का नाम उसने blue रखा होता है जो कि उसका favorite था पिर Jurassic World की security का leader Owen के पास जाता है और वो Owen को उनके team यानि Jurassic World में शामिल होने के लिए offer करता है वो security leader Owen को ये भी कहता है कि हम तुमारे raptors को war में use करना चाहते हैं क्योंकि ये raptors war में लोगों की मदद कर सकते हैं लेकिन Owen इसके लिए साफ इंकार कर देता है और तभी एक लड़ता raptors के cage में गिर जाता है raptors उस लड़के पर से मारने ही वाले होते हैं कि तभी Owen उसे बचाने के लिए वहाँ पर आ जाता है Owen को इस बात पर believe था कि उसकी raptors उस पर attack नहीं करेंगे Owen उस लड़के की चान बचाकर जल्दी से खुद भी cage से बाहिरा जाता है दूसरी तरफ हम बच्चों को देखते हैं जो कि पार्क में काफी enjoy कर रहे होते हैं वो पानी की डाइनासार को देख कर काफी खुश हो जाते हैं इसकी बाद हम Claire को देखते हैं जो कि Owen के पास आती है यहाँ पर हम यह जान पाते हैं कि Claire और Owen एक दूसरे को like करते थे Claire Owen को उस खतरनाक डाइनासार यानि Rex की बारे में बताती है इसलिए Owen Rex को देखने के लिए Claire की साथ वहाँ पर जाता है लेकिन जब वो लोग उसके cage की पास पहुंचते हैं तो वो देखते हैं कि Rex तो वहाँ पर है ही नहीं दिवार पर Rex की पंजों की निशान थी जिसे देखकर वो समझ जाते हैं कि Rex ने यहाँ से बागने की कोशिश की है और वो सच में भाग गया है इसलिए Claire फोरन कंट्रोल रूम के लिए निकल पड़ती है क्योंकि उन्होंने Rex को एक tracker लगाया हुआ था जिसकी मदद से वो Rex को track कर सकती थी Claire control room officers को call करती है और Rex की बारे में पूछती है उनसे control room officers Rex को track करते हैं और वो Claire को बताते हैं कि Rex थो अपने cage में ही है और साथ साथ वो Claire को ये information भी देते हैं कि Owen और कुछ workers Rex की cage में चले गए है ये सुनकर Claire बहुत ज़्यादा डर जाती है इसलिए वो control room officers को कहती है कि उन लोगों को जलती से वहाँ से बाहिर निकाल दो जब Owen और उसके workers को ये बात पता चलती है कि Rex वहीं पर है तो वो भागने लगते हैं लेकिन उन लोगों की आवाज सुनकर Rex भी वहाँ पर आ जाता है उन में से एक worker इतना ज्यादा डर जाता है कि वो गबराहट की आलम में केज का दर्वाजा ही खोल देता है और ऐसा करने की बाद वो worker वहाँ से भाग जाता है Owen भी जान बचा कर वहाँ से भाग रहा होता है लेकिन उसके पीछे पीछे Rex भी सब कुछ तोड़ते हुए बाहर आ जाता है जिस worker नहीं खोला होता है Rex उसे पकड़ लेता है और खा लेता है दूसरी तरफ हम Owen को देखते हैं जो कि कार के नीचे छुपा हुआ होता है Owen अपनी बाड़ी पर पट्रोल डाल लेता है तकि Rex को उसकी बाड़ी की स्मेल ना आई और होता भी बिल्कुल ऐसा ही है Rex वहाँ से चला जाता है फिर Owen बिल्कुल सही सलामत कंट्रोल रोम में आ जाता है Owen क्लियर से पूछता है कि Rex कहां पर गया है क्लियर कहती है कि वो तो वहाँ से भाग चुका है और Rex भाग कर जंगल में गया है हमारी पावरफुल फोर्स उसे पकड़ने के लिए गई है वो Rex को पकड़ लेते हैं उस ट्रेकर की मदद से जो कि उसकी बाड़ी पर लगा हुआ था लेकिन Rex काफी तेज था और काफी स्मार्ट भी इसलिए उसने पहले ही अपना ट्रेकर निकाल कर फैंक दिया था Rex की यह हरकर देखकर वो सब लोग काफी हैरान रह जाते हैं कि क्या कोई जानवर इतना चलाक और इतना स्मार्ट रो समझदार भी हो सकता है तब ही Rex जाडियों के बीच से निकल कर आता है यानि रेक्स काफी देर से उन लोगों पर नज़र रख रहा था फोर्स के लोगों से पकड़ने की कोशिश करते हैं लेकिन रेक्स एक एक करके उन्हें ही अपना शिकार बना लीता है यह देखर ओवेनल लोगों को कहता है कि पार्क को जल्दी से बन कर दिया जाए क्यूंकि रेक्स बहुत ज़्यदा पौवरफुल और खतरनाक है लोगों की जान बचाने के लिए क्लियर पार्क का नॉर्थ एरिया ही बन करवा देती है नौर्थ एरिया वो वाला एरिया जहांपर रेक्स था इसकी बाद हमें क्लियर के नेफ्यूस दिखाए जाते हैं जो कि पार्क में इंजुआई कर रहे थी वो गार्डन पॉड में बैठकर डाइनासोर्स को देख रहे होती है तबी क्लियर अपने नेफ्यूस को कॉल करती है वो बच्चे क्लियर को बताती हैं कि हम तो पार्क के नौर्थ हेरिया में हैं क्लियर उन्हें कहती है कि जितना जल्दी हो सके वहां से निकल आओ लेकिन सिवने की वज़े से कॉल कर जाती है उन बच्चों को पता चलता है कि वहाँ पर राइट्स अब बंद कर दिये गए हैं लेकिन वो तो भी और इंजॉई करना चाहते थी लेकिन छोटा बच्चा इस निउस को इग्नॉर करता है फिर रेक्स उन बच्चों यानि उनके गार्डन पॉर्ड पर भी अटैक कर दीता है लेकिन वो गार्डन पॉर्ड काफी ज़्यादा मस्बूत था इसलिए कुछ दिर तो वो गार्डन पॉर्ड तोटता नहीं है लेकिन फिर वो गार्डन पॉर्ट तोड जाता है और दोनों बच्चे नीचे गिर जाती है ये दोनों बच्चे भागते भागते वाटरफाल के पास आ जाती है रेक्स भी उनके पीछे पीछे वहाँ पर आ जाता है लेकिन इससे पहले कि रेक्स उन्हें अपना शिकार बनाता दोनों बच्चे समझदारी का मुझाहिरा करते हुए पाने में गुच जाती है ये देखकर रेक्स वहाँ से चला जाता है और दोनों बच्चों के जान बच जाती है क्लेर ओविन के पास आती है और वो उसे बताती है कि बच्चे नौर्थ हेरिया में है तब ओविन बच्चों को बचाने के लिए क्लेर के साथ जाता है रास्ते में उन्हें डाइनासॉर्स की डेट बॉडिस पड़े हुई मिलती है और इन्हें रेक्स ने मारा था सब डाइनासॉर्स को मरा हुआ देखकर क्लेर काफी दुखी हो जाती है फिर वो बच्चों को बचाने के लिए उस एरिया से निकल जाती है फिर वो जंगल में उस एरिया में जाते हैं जहां उन बच्चों का गार्डन पॉड था वो देखते हैं कि गार्डन पॉड की काफी पूरी हालत है वो पूरी तरह से तोड़ चुका था था ये देखकर क्लियर बहुत ज़्यादा डर जाती है लेकिन तब ही ओविन बच्चों के पैरों के निशान देख लेता है ये देखकर ओविन क्लियर को कहता है कि तुम्हारे नेफ्यों काफी बहादूर है और काफी समझदार भी क्योंकि उन्होंने समझदारी का मुझाहरा किया होगा और वो बच्च गए है बच्चों के पैरों के निशानों को फॉलो करते करते वो लोग वार्डर फॉल दका जाते है ओविन क्लियर को कहता है कि बच्चे बिल्कुल सेफ होंगी हमें वापिस चलना चाहिए क्योंकि आगे जाना किसी खत्रे से खाली नहीं है लेकिन क्लियर उसकी बात नहीं मानती वहाँ आकर वो ये जान पाते हैं कि बच्चे बिल्कुल सेफले यहां से निकल चुके हैं वो दूसरी गाड़ी ठीक करके वहाँ से बागने का सोच ही रहे थे कि तब ही वहाँ पर रेक्स आ जाता है जो लोगों पर अटैक कर देता है सिक्योर्टी लीडर मिस्टर औड मिस्स रानी को कहता है कि रेक्स को पकड़ने के लिए हमें ओविन के रेप्टर्स को यूज करना चाहिए लेकिन वो रेप्टर्स को पार्क में खुला छोड़ना नहीं चाहते थे क्योंकि वो लोगों के लिए खत्रा बन सकते थी इसलिए वो खुद Rex को पकड़ने के लिए जाते हैं वो लोग दिखते हैं कि Rex क्लियर का पीछा कर रहा है इसलिए वो अपने बड़े वेपन से Rex पर अटैक कर देते हैं लेकिन निशाना ठीक नहीं लगता 占 रेक्स रैप्टाइल यानि उनने वाले डाइनासार्स का केज तोड़ देता है एक रेप्टाइल Mr. and Mrs. Rani की हैलिकॉप्टर से टक्रा जाती है जिससे उनका हैलिकॉप्टर क्रेश हो जाता है और इस क्रेश की वज़े से उन दोनों की मोध हो जाती है क्लेयर को उसकी कुलीक की कॉल आती है वो क्लेयर को बताती है कि स्कियोड जैसे हमने बच्चे को डूम लिया है बच्चे हमारे पास हैं और बिल्कुल सेफ हैं क्लेयर उसे कहती है कि मैं उने लेने के लिए आ रही हूं तब तक तुम उनका खयाल रखो और clear oven के साथ उन्हें लेने जाती है दूसरी तरफ हम reptiles को दिखती है जो कि public में आ कर लोगों पर attack कर दीती है हमें clear की कुलीक दिखाए जाती है जो कि दोनों बच्चों की जान बचा रही होती है लेकिन तब ही एक reptile clear की कुलीक को उठा कर ले जाता है और पानी वाला डाइनसौल उस reptile और clear की कुलीक को निगल जाता है इतने ही देर में clear और oven भी वहाँ पर आजाती है और वो चारों मिल कर वहाँ से जाने लगती है पिर हम security leader को दिखते हैं जो कि Mr. और Mrs. Rani के मरने के बाद oven के raptors को use करने के लिए जाता है वो raptors पर एक machine set up कर दीता है ताकि वो उन पर नज़र लग सकी जब oven को ये बात पता चलती है कि उसके raptors को use किया जा रहा है तो उसे बहुत ज़्यादा घुसा आता है वो security leader से मिलने जाता है और अपने raptors की बारे में पूछता है दोनों के बीच काफी बहस हो जाती है अब क्योंकि उन लोगों के पास कोई option नहीं था इसलिए oven को security leader की बात मानने ही पड़ती है वो सब मिलकर रेक्स को पकरने का plan बनाती है oven अपने raptors को रेक्स की smell सुगाता है और उन्हें पिंजरे से अजाद कर देता है वो रेक्स जंगल की तरफ भागते हैं और वहाँ जाकर उन्हें रेक्स मिल जाता है oven भी अपने पूरी force के साथ वहाँ पर पहुंच जाता है यहाँ पर हम बड़ी हरान कर देने वाली चीज़ देखते हैं और वू यह कि रेक्स और वो रेक्स आपस में बाते करने लगते हैं बहुत जाता है लेकिन जर्ट सोलजर उसे कहता है कि वो यहाँ से भाग जाए इसलिए क्लियर फुल स्पेड में गाड़ी चलाकर वहां से चली जाती है तब भी वहाँ पर ओविन भी आ जाता है और वो क्लियर को कहता है कि तुम मेरे पीचे पीचे आओ फिर वो लोग सही सलामत कंट्रोल रोम में आ जाते हैं सिक्योरटी लीडर बताता है कि मैं इन चारो रैप्टर्स को वोर में यूज़ करना चाहता हूँ लोगों की हैल्प करने के लिए लेकिन तब ही एक रैप्टर वहाँ पर आ जाता है और सिक्योर्टी लीडर पर आटैक कर दीता है और अब वो तीनों रैप्टर्स नॉर्मल हालत में आ जाते हैं लेकिन तब ही वहाँ पर रैक्स भी आ जाता है अब क्योंकि रैप्टर्स नॉर्मल हो गए थे तो वो रैक्स पर अटेक कर देते हैं अब क्योंकि रैक्स उनसे कई ज्यादा पावर्फुल था इसलिए वो उने एकक करकी मार गिराता है क्लेयर का चोटा नेफ्यों कहता है कि अगर उने यहां से बचखकर भागना है तो उने बिल्कुल सेम रेक्स जैसा है डाइनासॉड चाहिए यहां सुनकर क्लेयर को एक और इसलिए वो खतरनाक डाइनासॉर यानि टी-रेक्स डाइनासौर को वहाँ पर बुला लीती है कलेर उसे फलेर दिखा कर अपने पीछे लगा लीती है और टी-रेक्स को अपने पीछे बगाते बगाते वो रेक्स के पास लियाती है जहाँ पर दोनों का तरना किसम की डाइनासौर्स यानि टी-रेक्स डाइनासौर और रेक्स एक दूसरी की आमने सामने आ जाती है दोनों डाइनासौर्स के बीच जबरदस्ट फाइट होती है अब क्योंकि रेक्स ज्यादा पावरफुल था तो वो टी-रेक्स डाइनासौर को इंजियर्ट कर दीता है तब ही वहाँ पर ओविन की ब्लू रेक्टर आ जाती है जो की रेक्स पर एटेक कर देती है जखमी टी-रेक्स को भी मौका मिल जाता है और वो भी रेक्स पर एटेक कर देता है तीनों के बीच बहुत बड़ी फाइट होती है तब भी पानी का डाइनासोर आता है और अपनी तेज दान्तों की मदद से वो रेक्स को पकड़ लीता है और उसे गसीटते हुए अपने साथ पानी में ले जाता है और वहाँ ले जाकर वो उसे मार डालता है अब रैक्स का खात्मा हो चुका था और T-Rex भी काफी इंजर्ड हो चुका था जिसकी वैज़े से वो वहाँ से चला चाता है आवीन ब्लू रैप्टर को इशारा करता है और वो भी वहाँ से चला चाता है फिर Claire की sister वहाँ पर आती है अपने बच्चों को लेने के लिए वो Claire को thank you बोलती है कि उसने उनकी बच्चों की जान बचाई और Owen ने भी वहाँ पर और भी injured लोग थे जिने reptiles ने injured किया था यहीं पर ही ये movie end हो जाती है